Hello everyone, welcome back my channel my work is my passion. So मैंने कहा था कि हम कोट बनाएंगे जो कि हम सूट के ऊपर या फिर किसी टी शर्ट के ऊपर हम आराम से पहन सकें। सो हम कोट बनाना स्टार्ट करेंगे। आपने देखा कि हमने कैसे फोल्ड किया। सो ये हमारा बंद साइड है और नीचे की तरफ हमारा ओपन साइड है। फिर ये हमारा है ढाई इंच, यहाँ से यहाँ तक की लंबाई छः है और यहाँ से यहाँ तक की ये है तीन इंच। देख सकते हो आप, ये तीन इंच है। और ये हम रखेंगे साढ़े पाँच इंच, छः इंच। अगर आपका वेट ज़्यादा है या आपका सीना चालीस है तो आप छः इंच ही रखें, क्योंकि सीने के हिसाब से हमारी बाजू भी मोटी होती है इसलिए। और ये एक इंच हमें चाहिए पीछे के लिए, कंधे मतलब गर्दन के लिए, उसमें हमें एक इंच डालना ही होता है। एंड ये है हमारी गहराई पीछे की और ये है हमारी गहराई आगे की। ये पी मतलब पीछे का, ए मतलब आगे का। ये हो गया हमारा कंप्लीट। एंड इसको हम कट करके दिखाते हैं कि आपको एक इंच ही कट करना है अगर आप पैपिन या फिर हाफ कॉलर बनाना चाहते हो उसके लिए। एंड इस तरीके से ये हमारा कटेगा पीछे वाला पहले, फिर इससे हम कंधे को कट कर लेंगे। आप देख सकते हो किस तरीके से बिल्कुल ही हम कट कर लेंगे। और कटिंग करने के बाद ये हम पीछे का बिल्कुल निकालेंगे, इसमें कुछ नहीं करना, बिल्कुल ऐसे ही रहेगा। फिर इसमें हमें क्या करना है, ये तीन इंच की गहराई जो हमने दी हुई है इसे हम कट करेंगे। उसके बाद हम बनाएंगे ये बाजू जो हमने गहराई दी हुई थी इसे भी हम कट कर लेंगे। कटिंग करने के बाद आप देखोगे कि इसमें हल्की सी गहराई आ चुकी है और ये हमें आगे चैन, बटन या फिर अच्छी सी एक डिज़ाइन आप बना सकते हो। वीडियो में, आगे वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे। ऐसे करके आप आगे के लिए कट कर लो। एंड इसके बाद हमें पाँच इंच चाहिए बाजू के लिए। ये नया बाजू है, अभी हमने ये बाजू नहीं बताया हुआ है। सो इस तरीके से हम लगाएंगे निशान। एंड ठंडक बहुत बढ़ गई है, स्टॉल लेना, स्वेटर पहनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो मैंने स्टॉल लिया हुआ है। एंड आप लोग क्या कर रहे हो घर पे, एंड सेफ रहिए, बहुत ज़्यादा ठंड है। एंड इस तरीके से ये सारी हम कट कर लेंगे। सो अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो please subscribe my channel my work is my passion और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा। बेल आइकन दबा देंगे तो मेरी सारी वीडियो आप तक पहले पहुंच जाएगी और आप देख पाएंगे। सो ये हमारा बैक है, ये हमारा फ्रंट है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।